दोस्तों SBI का Cashback credit card आज सबसे popular Cashback credit cards में से एक माना जाता है पर छह मेने पहले उसमें कुछ devaluations होए तो उसके बाद इस card के बारे में काफी ज़्यादा negativity है बट दोस्तों इस card की बात करें तो इसको मैंने November 2022 में लिया था और आज करीब एक साल हो गया है मेरे पास काफी premium credit cards है जिसे Axis Bank का Magnus credit card काफी टाइम तक मैंने इस एक साल में use किया HDFC Bank का Infinia credit card भी है और इसके अलावा भी कई सारे जो premium और अच्छे credit cards हो मेरे पास है इसके बावजूद भी इस credit card को यूज करके मैंने काफी ज्यादा जगर ट्रांजिक्शन किये हैं और वहाँ पर मुझे Infinia और Magnus credit card से भी ज्यादा benefit जो है वो HBI के cashback credit card में मिल रहा था और आप यहां स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पिछले एक साल में मैंने करीब 5000 रुपे से भी ज्यादा का real cashback इस credit card को यूज करके पाया है अब दोस्तों यह credit card जब issue गया गया था तो first year free issue किया गया था कोई joining fee नहीं थी अब इसकी renewal date जो हो काफी करीब आ गई है और काफी लोगों के तरह मेरे पास भी एक डिलेमा है कि क्या इस credit card को renew करना चाहिए या नहीं करना चाहिए आज के इस वीडियो में मैं आपको यहीं बताने वाला हूँ कि क्या 1180 रुपे की choice की renewal fee है या इवन अब नए credit card users जो है जिनको 1180 रुपे की joining fee लगने वाली है वो वर्थ है या नहीं है क्या इतनी fee देखके ये credit card लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए इसी डिलेमा को solve करने की कोशिज मैं आपको इस वीडियो में करने वाला हूँ वीडियो को यहां तक देखा तो like जरूर कर लीजिए और channel पर नहीं तो इस channel को भी subscribe कर लीजिए क्योंकि credit card users के लिए यहां पर आपको बहुत ही अच्छी और useful जानकारी जो है वो देखने को मिलेगी दोस्तों main point पर जाने से पहले इस credit card के जो benefit से score quickly समझ लेते हैं इस credit card को आप कहीं भी online use कीजिए across the side share app आपको 5% का real cashback मिलता है अगर इस credit card को आप offline use करते हैं तो आपको 1% का real cashback मिलता है online और offline दोनों मिला के आपको total 5000 रुपीज का real cashback जो है एक महीने में मिल सकता है मतलब साल में आपको 60,000 रुपे तक का real cashback इस credit card को use करके मिलता है सबसे अची बात यह है कि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इनके कुछ partner brand से हैं या partner app से हैं वहीं पर 5% मिलेगा across the site जितने भी popular sites या app है उन सब पर आपको 5% का real cashback मिल जाता है और यही benefit इस credit card को बहुत ही ज़्यादा special बना देता है कुछ exclusions ज़रूर है जैसे utility bill payments पर आपको कोई cashback नहीं मिलता है insurance पर, NPS पर, rent payment पर, fuel पर और कुछ और categories है जो मैंने यहाँ description में और इस video की screen पर दी हुई है आप देख सकते हैं उन पर कोई cashback नहीं मिलता है बट बात यह दोस्तों इन सब को छोड़की भी ऐसे बहुत सारी sites है जो इतनी ज़्यादा known नहीं है जिन पर आपको कोई और coupon code नहीं मिलेगा कोई और credit card से कोई cashback discount नहीं मिलेगा और वहाँ पर भी आपको payments करने होते हैं और यह online payments होते हैं और यहाँ पर SBA का cashback credit card आपको 5% का real cashback दे देता है अब जब 1st year में यह credit card free था तब तो कोई dilemma नहीं था इस card को लेने में बहुत लोगा ने इस card को लिया पर जब अब इसकी जो fee है वो 1,000 रुपीज प्लस GST मलब 1180 रुपया होई है तब एक dilemma आता है कि इस card को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए Mathematically देखे तो 1,180 रुपीज की जो fee है वो कुछ भी नहीं है इसके जो benefit से उसके मुकाबले क्योंकि यहाँ पर आपको 60,000 रुपीज तक का real cashback मिल जाता है 1,180 रुपी की जो fee है उसको अगर आपको recover करना है तो करीब 22-23,000 रुपे का भी आपने online transaction किये पूरे साल में मतलब महीने में लगब दो जार रुपे की online transaction करते हैं इस credit card को use करके तो आपकी renewal fee जो है वो आराम से recover हो जाती है बट दोस्तों बहुत बार आप कोई और credit cards को use करेंगे किसी site पर क्योंकि वहाँ पर आपको ज़्यादा benefit बिल रहा होगा तो देखने वाली बात यह कि इस credit card को use करके आप कितने payments करते हैं अगर इस credit card को आप already use कर रहे हैं तो आप SBI के app में जाएए वहाँ पर आप SBI cashback card वाला जो page है उसको slide करके लेके आएए वहाँ पर आपको corner में more का एक option दिखेगा bottom में उस पर click कीजिए और वहाँ पर आपको cashback का option दिखेगा वहाँ पर click कीजिए और वहाँ से आप देख पाएंगे कि आपको अभी तक इस credit card से कितना cashback मिला है और उससे एक अंदाज आपको हो जाएगा कि इस credit card का फाइदा उठा पार रहे है या नहीं उठा पार है 1180 रुपे की जब fee है तो आपको pay करने है रिउनोल के time पर वो आ आप देख सकते हैं कि last month आपको कितना cashback मिला है last 6 मेने चार मेने जो भी हुए उसके साबसे आप अंदाज लगा सकते हैं कि एक साल में आपको इस credit card को यूज करके कितना cashback जो है वो जनरली मिलता है उस basis पे डिसाइड कर सकते हैं कि इस card को लेना चाहिए या नहीं लेना च cashback दे रहा है इसलिए यह credit card बहुत ज्यादा useful हो जाता है अगर आपके पास HDFC इनफीनिया इस तरह का super premium credit card नहीं है मेरे खाल से बाकी सारे credit cards के comparison में यह credit card आपको ज्यादा benefit देने वाला है especially आपके जो monthly expenses है वो 50,000 लुपीज यह से ज्यादा के 50,000 के कम spend है आपको तो किस पर cashback मिलेगा किस पर नहीं मिलेगा यह credit card बहुत ही अच्छा credit card है 5% across the side सब पर आपको real cashback मिल जाता है इस credit card को अगर अप्लाई करना चाहते तो application का process भी बहुत असान हो गया है पहले यह credit card बहुत मुश्किल से मिलता था अब SBI के sprint portal पर instantly credit card अप्रूव हो रहा है इस credit card को online apply करना जो link के मैंने description में दिया हुआ है वहां से click करके आप इसको instantly apply कर सकते है वीडियो KYC करने के बाद card जो आपको instantly मिल जाता है और e-card आपको मिल जाता है मनब card का number expiry date CV भी तुरंद मिल जाता है जिससे इसको आप online तुरंद यूज़ करना शुरू कर सकते हैं तो द कर दो